Hello friends, welcome to my YouTube channel CSEtutorials. So guys, काफ़ी दिनों से मैं वीडियोज़ नहीं बना पा रहा हूँ। इसका रीज़न मैंने आपको पोस्ट करके मेरे चैनल पे बताया था कि बेसिकली मैं एक project पे काम कर रहा था और भी काफ़ी सारे project मैं साथ में बनाता रहता हूँ ताकि मैं आपको अच्छे अच्छे छोटे छोटे project ला सकूँ जिससे आपको सीखने को मिले बेसिकली कैसे प्रोजेक्ट्स बनते हैं, कैसे हम छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स बना के चीज़ों को अच्छे से सीख सकते हैं। सो, इसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए यहाँ पे मैं एक आपके लिए एक project लेके आया हूँ। इस सीरीज़ में हम एक project बनाएंगे जिसका नाम होगा यहाँ पे online notice board system. ठीक है, सो ये online notice board system project है। इसमें आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे क्या क्या आपको मिलने वाला है इस सीरीज़ में, जो कि I think यहाँ पे चार या पाँच वीडियो इस सीरीज़ में आएंगी। छोटा project है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, बट मैं छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स पे अभी इसलिए फोकस कर रहा हूँ क्योंकि जो बिगनर्स हैं उनके लिए project काफ़ी यूजफुल होने वाले हैं, क्योंकि वो छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स बनाएंगे तो ही उनके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे और प्रैक्टिकली वो प्रोजेक्ट्स बनाएंगे, मेरे साथ में project बनाएंगे तो ही उनके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे और वो अच्छे से यहाँ पे सीख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे demo दिखाऊंगा, उस demo को देख के आपको पता चलेगा बेसिकली यहाँ पे हम क्या बनाने वाले हैं और क्या आपको यहाँ पे मिलने वाला है इस सीरीज़ के एंड में। तो सबसे पहले आप यहाँ पे demo देखिए, फिर हम यहाँ पे बात करेंगे। तो चलिए चलते हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन।
सो, यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा बेसिकली हम इस सीरीज़ में क्या बनाने वाले हैं। उस project को मैं यहाँ पे रन करवा के बताऊंगा। तो मैंने लोकल जैम्प सर्वर यहाँ पे रन किया हुआ है, स्टार्ट किया हुआ है और अब उस project का नाम है यहाँ पे online notice board system और ये मैंने यहाँ पे रन करवाया project. तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखाई देगा, ये project यहाँ पे रन हो रहा है। और यहाँ पे सॉरी, अभी मैंने क्या किया, डायरेक्ट एडमिन लॉगिन कर लिया है, हमें एडमिन लॉगिन नहीं करना है। इसमें दो ऑप्शन है, पहला स्टूडेंट के लिए, तो पहले आप project को रन करवाएंगे तो आपको ये लॉगिन फॉर्म दिखाई देगा जो कि बेसिकली एक स्टूडेंट के लिए, यूजर के लिए लॉगिन फॉर्म होगा। अगर उसने पहले से रजिस्टर्ड किया हुआ है तो वो यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड के द्वारा लॉगिन कर सकता है। अदरवाइज नीचे वो Click Here to register वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर सकता है। ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, इस पे क्लिक करके वो रजिस्टर कर सकता है अपने आप को। और अगर उसने ऑलरेडी रजिस्टर किया हुआ है तो वो यहाँ पर लॉगिन कर सकता है। जैसे मैंने यहाँ पे एक अपनी जीमेल आईडी बनाई हुई है जो कि एक्चुअल जीमेल आईडी नहीं है, और मैंने यहाँ पर आईडी और पासवर्ड अपने एंटर किया और मैं लॉगिन पे क्लिक करूँगा। सो यहाँ पर गलत ईमेल आईडी और पासवर्ड एंटर हुआ है, तो वो बोल रहा है please enter correct email ID and password. मतलब कि अगर आप यहाँ पर कोई गलत ईमेल आईडी और पासवर्ड भी एंटर करेंगे तो ये यहाँ पे लॉगिन नहीं होगा। आपको करेक्ट ईमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पे प्रोवाइड करने होंगे, उसके बाद ही यहाँ पे ये लॉगिन होगा। तो अब की बात यहाँ पे मैंने करेक्ट यूज़र नेम और आईडी पासवर्ड एंटर किया तो यहाँ पे वो लॉगिन हो गया। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सिंपल सा यहाँ पे यूजर के लिए ये डैशबोर्ड है। ध्यान रखें ये यूजर के लिए है, एडमिन के लिए नहीं है। तो यूजर के लिए ये डैशबोर्ड है। यहाँ पे आप कुछ भी मैसेज यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। मैंने अभी डमी टेक्स्ट वैसे ही लिखा हुआ है कुछ भी, ठीक है।
यहाँ पर ये आपकी प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पे आप लगा सकते हैं चाहे तो, अभी मैंने उसके लिए नहीं किया है, फिक्स कर रखा है मैंने। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका यूजर ईमेल आईडी है वो यहाँ पे दिखाई देगी, जो भी लॉगिन करेगा उसकी ईमेल आईडी दिखाई देगी। ये डायनामिक किया है, इस सेशंस का यूज करके किया है, हम कैसे PHP में सेशंस बना सकते हैं सब कुछ मैं बताऊँगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पे जो भी लॉगिन करेगा उसी की ईमेल आईडी यहाँ पे दिखाई देगी। फिर यहाँ पे यूजर क्या कर सकता है, यूजर एडिट कर सकता है अपनी प्रोफाइल को। अगर वो एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करेगा तो देख सकते हैं इस यूजर की डिटेल यहाँ पे आ चुकी है और इनको ये एडिट कर सकता है, अपने पासवर्ड चेंज कर सकता है, जो भी हो वो यहाँ पे एडिट कर सकता है, ठीक है। और क्या कर सकता है वो, अब यहाँ पर आपको एक बात क्या ही ध्यान रखनी है, क्या बात ध्यान रखनी है, यहाँ पर जो ये इधर वाला चीज़ चेंज होगा, मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा, जो यहाँ पे चेंज हो रहा है ना, ये डायनेमिक, ये पूरा पेज रिफ्रेश नहीं हो रहा है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, ये पूरा पेज रिफ्रेश नहीं हो रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पर सिर्फ ये ये कंटेंट है जो रिफ्रेश होगा। आप देखिए यहाँ पे पेज तो हमारा वही है user dashboard dot P H P. अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देख सकते हैं सिर्फ ये ये वाला कंटेंट रिफ्रेश हुआ है, पूरा पेज यहाँ पे रिफ्रेश नहीं हुआ है। पेज अभी भी वही है, देखो user dashboard dot P H P. अगर पूरा पेज रिफ्रेश नहीं हो रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, काम की चीज़ है। अब मैं जैसे व्यू ऑल notice पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो भी notice होगा वो यहाँ पे दिखाई देगा, notice का टाइटल, notice का क्या बॉडी है, ये सॉरी मैंने डमी ऐसे ही लिख रखा था कुछ भी चेक करने के लिए। इसी तरीके से देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी मैसेज notice दे सकते हैं रिगार्डिंग एक्स्ट्रा क्लासेज, और फिर ये इसका टाइटल हो गया, यहाँ पे उसका मैसेज हो गया। अब देख सकते हैं ये सिर्फ मैं इन बटन्स पे क्लिक करता हूँ तो सिर्फ ये पेज रिफ्रेश हो रहा है, यहाँ पे ये पूरा पेज रिफ्रेश नहीं हो रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ देख सकते हैं, पेज अभी भी वही है user dashboard dot P H P, ठीक है। मैं इस तरीके से दो ही चीज़ कर सकते हैं यहाँ पे, edit profile, view all notice. जब हम project बनाएंगे तो आपको एक और चीज़ बताऊंगा, यहाँ पे एक और ऑप्शन प्रोवाइड करवाऊंगा मैं आपको, जो रिप्लाई कर सकते हैं आप notice का, ठीक है। इसको आगे एक्सटेंड कर सकते हैं आप, रिप्लाई notice मतलब किसी notice का रिप्लाई कर सकते हैं, और फिर फाइनल लॉग आउट कर सकते हैं। तो ये हो गया यहाँ पे यूजर के लिए। अब हम बात करते हैं एडमिन के लिए। अगर हम यहाँ पर एडमिन से लॉगिन करते हैं तो एडमिन के पास और ज़्यादा पावर होती है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे एडमिन लॉगिन हो गया, और एडमिन लॉगिन में एडमिन की जो भी ईमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पे होगी उसको मैं अगर एंटर करूँगा तो यहाँ पर वो लॉगिन हो जाएगा। देख सकते हैं सेम तरीके का डैशबोर्ड है, बट ये एडमिन का डैशबोर्ड है यहाँ पे, और एडमिन के लिए और ज़्यादा फीचर्स यहाँ पे अवेलेबल है। आप देख सकते हैं जब भी इन बटन्स में मैं क्लिक कर रहा हूँ गाइस, जो इधर कॉन्टेंट है वो चेंज हो रहा है, वो पूरा पेज रिफ्रेश नहीं हो रहा है, सिर्फ ये वाला कंटेंट लोड हो रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखो मैं एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करूँगा, सेम अपना एडमिन अपनी प्रोफाइल एडिट कर सकता है। और क्रिएट ओन notice इंपॉर्टेंट चीज़ है, कोई notice एडमिन क्रिएट करेगा तो देख सकते हैं किसको notice क्रिएट करना है, क्लास एट के, क्लास नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ या सबके लिए जो भी notice क्रिएट नहीं करना है उसको वो कर सकते हैं। और पोस्ट डेट क्या है, notice कब क्रिएट किया जा रहा है वो यहाँ पे देख सकते हैं। ये डेट पिकर है, यहाँ पे क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक डेट यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और किस notice का टाइटल क्या है, सब्जेक्ट क्या है, वो आप कुछ भी यहाँ पे कर सकते हैं। और मैसेज क्या है वो यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, जो भी मैसेज होगा। और सेंड notice पे क्लिक करेंगे तो ये डेटाबेस में अपडेट होगा। मैं आपको अभी करके नहीं बता रहा, मैं आपको सिर्फ यहाँ पे डेटाबेस भी बता देता हूँ कि ये सब कुछ डेटाबेस में होगा। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो डेटाबेस में ये सेव होगा। यहाँ पे देख सकते हैं डेटाबेस क्रिएट किया हुआ है online notice board. और यहाँ पे देख सकते हैं मैं notice पे जाऊँगा तो ये notice वाली टेबल है और इसमें जो भी देख सकते हैं जो notice हैं ये यहाँ पे सेव होती जाएंगे, ठीक। तो इस तरीके से एडमिन क्या कर सकता है, अपनी प्रोफाइल एडिट कर सकता है, notice क्रिएट कर सकता है, व्यू ऑल notice. यहाँ पे जो भी एडमिन ने सारे notice क्रिएट किए हैं वो सारे दिखाई देंगे एडमिन को। यूजर को ये ध्यान रखना है कि वो जिसके लिए है उसी को दिखाई देगा। लेट्स से कोई notice है जो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए है तो वो स्टूडेंट, वो यूजर जो क्लास ट्वेल्थ में है उसी के लिए दिखाई देगा, बाकी सबको नहीं दिखाई देगा। तो ये ध्यान रखना है। अगर कोई notice सबके लिए है तो वो सबको दिखाई देगा, कोई notice क्लास एट के लिए है तो क्लास एट के बच्चों को ही दिखाई देगा। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। और एडमिन सारे notice को देख सकता है। और व्यू ऑल रिप्लाईज, यहाँ पे अगेन मैं वही बात बता रहा हूँ, ये हम एक्स्ट्रा फीचर ऐड करेंगे बाद में, इसको एक्सटेंड कर सकते हैं। जब भी कोई रिप्लाई करता है उस notice का स्टूडेंट तो वो यहाँ पे देख सकता है। और फाइनली लॉग आउट का यहाँ पे ऑप्शन है, इनको आप सॉरी लॉग आउट कर सकते हैं यहाँ पे। तो ये बहुत शानदार project है बिगनर्स के लिए, बहुत सिंपल project है। मैं इसको बिल्कुल स्क्रैच से आपको धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप बनाना सिखाऊंगा। सो अगर आप बिगनर्स हैं तो I am sure ये project आपके लिए डेफिनेटली हेल्पफुल होने वाला है।
सो, मैं आशा करता हूँ कि आपने यहाँ पे demo पूरा देखा होगा और उसको देख के आपको आइडिया लग गया होगा कि बेसिकली हम यहाँ पे क्या बनाने वाले हैं। जो हमारा project है ज़्यादा बड़ा project नहीं होगा, छोटा project होगा, इसमें चार पांच वीडियोज़ होंगी। बट ये online notice board system है जो मैंने आपको demo में बताया कि यहाँ पे एडमिन होगा, एक होगा यूज़र होगा, ये कह सकते हैं स्टूडेंट्स होते हैं। जो स्टूडेंट हैं जो रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं और फिर अपने डैशबोर्ड पे जाके अपनी प्रोफाइल को एडिट कर सकते हैं। वहाँ पे उसको क्या notice मिला हुआ है, ठीक है, एडमिन की तरफ से या कह सकते हैं फैकल्टी की तरफ से, वो वहाँ पे देख सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे एडमिन लॉगिन का ऑप्शन दिया है हमने, एडमिन लॉगिन कर सकता है और एडमिन अपनी प्रोफाइल एडिट कर सकता है, यहाँ पे notice क्रिएट कर सकता है, किसी को notice भेज सकता है, ठीक है, और उनका रिप्लाई वगैरह देख सकता है। ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे कर सकते हैं। सो बेसिकली ये project है जो मैंने यहाँ पे PHP, MySQL और थोड़ा बहुत जावास्क्रिप्ट या jQuery का यूज़ करके बनाया है। मैं इस project को बिल्कुल बेसिक से पढ़ता हूँ, यहाँ पे बिल्कुल बेसिक से मैं पूरा HTML, Bootstrap जो भी होगा, front end, back end, everything मैं यहाँ पे बिल्कुल स्क्रैच से बताऊँगा।
मैं ये मान के चलता हूँ कि आप बिल्कुल बिगिनर हैं, आपको नहीं आता है ज़्यादा कुछ, तो उस हिसाब से मैं बिल्कुल यहाँ पे बेसिक से सारा कुछ मैं आपको यहाँ पे क्रिएट करके लाइव प्रैक्टिकली आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। और सबसे बड़ी बात, मैं यहाँ पे आपका इसका कंप्लीट source code भी प्रोवाइड करने वाला हूँ। जी हाँ, आपको यहाँ पे कंप्लीट source code मिलेगा, ताकि आप अगर कहीं अटक जाते हैं, कहीं आपको प्रॉब्लम आती है, तो आप उस source code को डाउनलोड करके और उसको कॉपी पेस्ट करके अपने system में कंप्लीट यहाँ पे रन करवा सकते हैं। मैं source code with database file सब कुछ आपको प्रोवाइड करूँगा और फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है। सो मैं आशा करता हूँ कि ये project आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है और इससे आपको काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। अगर आप बिगिनर हैं तो डेफिनेटली ये project आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है और आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो अगर आप बिगिनर हैं और आप सीखना चाहते हैं ऐसे ही छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स बनाना, तो ज़रूर इस सीरीज़ को कंप्लीट देखिए, ठीक है। इस सीरीज़ में चार पांच वीडियोज़ होंगी। नेक्स्ट वीडियो से हम यहाँ पे कोडिंग स्टार्ट करेंगे, प्रैक्टिकल बनाना स्टार्ट करेंगे और source code आपको सब कुछ मिल जाएगा, सब कुछ आपको मिलेगा। बस आप इस सीरीज़ को कंप्लीट देखिए और कोई भी प्रॉब्लम आए कमेंट करके आप पूछिए। प्रॉब्लम आती है मैं सबको हेल्प करूँगा वहाँ पे। कोई भी प्रॉब्लम आए कमेंट करिए, हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो मैं आपकी प्रॉब्लम भी वहाँ पे सॉल्व करने को रेडी हूँ। कभी भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे ऑलवेज आपके लिए अवेलेबल हूँ। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं आशा करता हूँ कि ये सीरीज़ आपको पसंद आएगी और आपको ऐसे ही छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स चाहिए तो इस चैनल पे आ जाइए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पर आप हमारे चैनल को विजिट कर सकते हैं, प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी ऐसे छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स यहाँ पे बना रखे हैं, जैसे student management system, library management system, hotel management system, online quiz, तो ये सारे प्रोजेक्ट्स मैंने ऑलरेडी बना रखे हैं। तो इस चैनल को विजिट कर लीजिए, हमारे वेबसाइट पर लिंक विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको उसके source code वगैरह सब डाउनलोड करने की लिंक मिल जाएगी। ये सारी लिंक्स आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। तो दैट्स इट फॉर टुडे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और जहाँ पे स्टार्ट करेंगे हम इस project को बनाना। सो चलिए, bye bye and take care.